आप सभी को नमस्कार, Som Roy का नमस्कार। आपके दिन मंगलमय हो, आप खुश रहे, ये ईश्वर से दुआ है। उसके साथ एक अच्छी बात शुरू करेंगे और बहुत अच्छे बात पर आज चर्चा करेंगे। आप मेरे साथ जुड़े रहिए, पूरा वीडियो को अच्छा से देखिए, आपको बड़ा आनंद आएगा। आज बड़ा रोचक कहानी आपसे चर्चा करेंगे। एक महान व्यक्ति हुए आचार्य हरिहर। कभी उनसे कोई प्रणाम करता था और प्रति नमस्कार में वो कहते थे, अच्छे इंसान बनिए। हम कहते हैं ईश्वर आपको सुखी करे। कोई कहता है राम राम, कोई और कुछ कहता है, कोई और कुछ कहता है, लेकिन उन्हें कोई प्रणाम करता था और प्रति नमस्कार में कहते थे, अच्छा इंसान बनिए। सच कहें, अच्छा इंसान बनना इतना आसान नहीं है। आप दार्शनिक सिनोप के बारे में सुना होगा। उन्होंने दिन में अपने लालटेन में लालटेन को जलाकर रास्ते में घूम रहे थे। किसी ने उसे, उसने उसे पूछा, भाई ये क्या कर रहे हो? सूर्यालोक में लालटेन जलाकर कहाँ घूम रहे हो? वो दार्शनिक थे। उन्होंने बोला, अच्छे आदमी का तलाश कर रहा हूँ। धन और क्षमता क्षणस्थायी है, ये कभी भी आपके साथ नहीं रहेगा, लेकिन आदर्श, आपके व्यक्तित्व, आप जाने के बाद भी ये आपके साथ रहेगा, उपकथा के स्वरूप में रहेगा, किंवदंती के स्वरूप में रहेगा। मैं किंवदंती आपसे साझा करता हूँ। महान योद्धा, ग्रीक योद्धा अलेक्जेंडर को सब जानते हैं। वो बीमार हो गए थे। जब उन्हें पता चला कि कुछ समय के बाद मेरा मृत्यु हो जाएगा, तो अपने पास जो अनुचर थे उन्हें बुलाकर कहा कि जब Alexander great, the Alexander great जब मर जाएगा तो आप उसके हाथ, जो कफिन बोलते हैं ना, वो तो क्रिश्चियन थे, बोला कफिन के बाहर उसके दोनों हाथ रखना कि दुनिया को पता चले अलेक्जेंडर इतने महान योद्धा था, इतने धन संपत्ति था, और जब ये दुनिया छोड़कर गया तो कुछ नहीं, खाली हाथ लेकर गया।
ऐसे बहुत कहानी किस्से है। धन और क्षमता कभी भी ये इतिहास बनेगा लेकिन आदर्श नहीं बनेगा, ये आपके लिए किंवदंती नहीं बनेगा, उपकथा नहीं बनेगा। ऐसी ही बहुत सारे घटनाएं है जिसको आप अनुशीलन करके अनुमान लगा सकते हैं कि प्रकृति में धन और क्षमता कभी भी आपको एक सार्थक जीवन नहीं देगा, आपको जाने के बाद याद नहीं रखेगा। अगर आदमी आदर्श होगा, व्यक्तित्व होगा, तो ये ज़रूर आप जाने के बाद भी आप इस संसार पर अमर रहोगे। ऐसे एक अमर कहानी आपको सुनाता हूँ। अमर कहानी लोग अमर होने, जो लोग आज अमर है उनकी किस्से कहानी आप सुनोगे, उनकी जीवन दर्शन सुनोगे, उनके जीवन में जो घटनाएं घटित हुए, घटित हुआ है, अगर आप उसे सुनोगे तो उसी कथा से, उसी वाक्य से, उसी घटनाओं से आपको अनुभव होगा प्रकृति में ये लोग कितने महान थे। आप हमारे देश में एक बहुत बड़े व्यक्तित्व हुए doctor A P J Abdul Kalam. उनकी, उनकी कथा, उनकी कहानियाँ मैं अक्सर स्कूल में बच्चों को सुनाता हूँ। मुझे उनकी जीवन दर्शन बड़ा प्रभावित करता है। जब वो भारत के राष्ट्रपति थे, आपको सबको पता होगा कि राष्ट्रपतियों के लिए हर तरह का सेवा नियुक्त किया जाता है, जैसे भोजन परोसने के लिए, पकाने के लिए, सभी प्रकार की सेवाएं तो उन्हें सेवा देते हैं। ऐसे जूता बांधने के लिए भी एक व्यक्ति रहता था जो उनकी जूता साफ करता था और जूता को लेस वगैरह बांध देता था। राष्ट्रपति का पहला दिन था, वो दफ्तर में निकलने के लिए जा रहे थे तो वो जूता लेके आ गया। जूता लेकर आके जूता उनको पहनाने के लिए प्रस्तुत हुआ, उनको लेस बांधने के लिए गया। जो जूता का धागा होता है ना, उसे बांधने के लिए गया। अब्दुल कलाम की बात देखिए, उनकी सोच देखिए, उनके विचार देखिए। बोले रुकिए, ये मैं खुद कर सकता हूँ, इसके लिए आपकी ज़रूरत नहीं है, अब जाइए। वो सेवा, जो सेवा देने के लिए जो व्यक्ति, जो कर्मचारी नियुक्त था, वो तो डर गया, शायद आज मेरा नौकरी चला गया, मुझे मेरे सेवा से निवृत्त किया गया। वो डर गया था, लेकिन जब शाम को आए तो उसे बुलाए, आपकी नौकरी नहीं गया है, ये काम मैं खुद कर सकता हूँ, इसीलिए इस काम को, ये धागा बांधने के लिए आपको ज़रूरत नहीं है, मैं इसका खुद करूँगा, इतना सामर्थ्य मेरे में है।
अच्छे व्यक्ति के स्वभाव देखिए, उनकी विचारधारा देखिए। इन छोटी छोटी बातों से, इन छोटी छोटी बात विचारों से व्यक्ति महान बनता है। आप भी ऐसी छोटी बातों पर अमल करेंगे तो आप भी महान बन सकते हैं। मैं मेरे जीवन का एक घटना आपको बताता हूँ। कभी मैं एक मंदिर के पास खड़ा था और मंदिर में एक बड़े ऊंचे पद की पदस्थ कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी ऊंचे पद पर थे, बड़े पद पर। जब उन्होंने कार से उतरा तो उन्होंने कार से उतरने के बाद एक बंदा कार से दूसरा निकला, दूसरा एक व्यक्ति निकल कर आया और उनकी जूता खोला और जूते को पकड़ कर लेकर एक दूसरे जगह पर रखा। फिर वहाँ से मंदिर गए, दर्शन किए, क्या किए अंदर में उन्हें ही पता। जब आए, ये बंदा फिर जूता लेकर आकर उन्हें पहनाया, फिर वो गाड़ी पे बैठे, फिर निकले। सोचिए, एक उच्च पदस्थ कर्मचारी जो सरकारी तनख्वाह से चलता है, आज उसे कोई याद नहीं रखा है, लेकिन देश के सर्वोच्च व्यक्ति doctor A P J Abdul Kalam, उनकी व्यवहार देखिए। इसी से तो आचरण उच्चारण से व्यक्ति महान बनता है। आपकी आचरण भी शुद्ध होना चाहिए, आपकी उच्चारण भी शुद्ध होना चाहिए, तब जाके आपकी अंतःकरण शुद्ध होगा और यही शुद्धता आपको महान बनाएगा। जैसे औरों को बनाया, जैसे यही अंतःकरण की शुद्धता आपको महान बनाएगा।